हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल OnlineMitraHindi में। मैं हूं आपका दोस्त हेमंत। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिपेयर करने जा रहे हैं इस कलर टीवी को, और आप टीवी की स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों किस तरह का इसमें फॉल्ट है। दोस्तों ये C R T colour T V है सलोरा कंपनी का, और इसके आधे स्क्रीन पे रास्टर आ रहा है। टीवी के निचले जो आधे हिस्से हैं दोस्तों उसमें रास्टर दिखाई दे रहा है, स्क्रीन पे लाइट आ रहा है, और इसके ऊपरी हिस्सा जो है उसमें रास्टर नहीं आ रहा है। टीवी के आधे हिस्से में रास्टर दिख रहा है, स्क्रीन पे लाइट आ रहा है और बाकी आधे हिस्से में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इस फॉल्ट को हम कैसे रिपेयर करेंगे इस वीडियो में हम देखेंगे कौन से सेक्शन का ये फॉल्ट है और कौन कौन से कंपोनेंट्स की ख़राबी से ये फॉल्ट आता है। पूरा स्टेप बाय स्टेप तरीके से हम रिपेयर करके दिखाएंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो ये है दोस्तों इस टीवी का किट, इसका P C B printed circuit board, और यहाँ पे जो कंपोनेंट्स लगे हैं उनको आप देख सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कोई भी कैपेसिटर यहाँ पे फूला हुआ नहीं दिख रहा है। अगर कोई कैपेसिटर फूला हो, वीक हो, तो उसकी वजह से इस तरह का फॉल्ट आ सकता है, लेकिन ये सभी कैपेसिटर्स यहाँ पे सही दिख रहे हैं। तो फिलहाल ये कैपेसिटर्स की वजह से फॉल्ट नहीं है। तो दोस्तों ये फॉल्ट है वर्टिकल सेक्शन से रिलेटेड, और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे वर्टिकल आईसी लगा हुआ है, और ये वर्टिकल के योक कॉइल के वायर के कनेक्शंस हैं, और हॉरिजॉन्टल के भी यहाँ पे वायर कनेक्शन दिए गए हैं। और उसके साथ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा मेन आईसी, और ये है इसका पीसीबी का बैक साइड। यहाँ पे हमें वोल्टेज चेक करने हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें बेसिक जो वोल्टेज होते हैं वो कौन से वोल्टेज कितना आ रहा है उसको चेक करना है दोस्तों। तो यहाँ पर वर्टिकल आईसी लगा हुआ है दोस्तों, हमें वर्टिकल आईसी की सप्लाई को चेक करना है, और अगर सप्लाई अगर सही है दोस्तों तो हमें वर्टिकल आईसी को चेंज करके देखना है, और अगर वर्टिकल आईसी को चेंज करने के बाद भी सही नहीं होता है तो उनसे रिलेटेड जो भी कंपोनेंट्स है, कैपेसिटर रेजिस्टेंस, उसको चेक करके देखना है, चेंज करके देख लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें बेसिक इसके वोल्टेज को चेक कर लेना है। तो चलिए दोस्तों हम इसका जो मल्टीमीटर का नेगेटिव वायर है उसको ग्राउंड कर देते हैं और यहाँ पे पॉजिटिव वायर को लगाते हैं। यहाँ पे एक सौ पंद्रह वोल्ट दिख रहा है दोस्तों, एक सौ दस की जो सप्लाई लाइन है वहाँ पर वोल्टेज तो सही आ रहा है।
और इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हम और वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पर आठ पॉइंट नाइन आ रहा है, नाइन वोल्ट के करीब आ रहा है और यहाँ पे सत्रह वोल्ट आ रहा है साउंड आईसी को। तो ये सब वोल्टेज दोस्तों सही है। अगर इन वोल्टेज में दोस्तों कुछ कमी होती है तो इस तरह के फॉल्ट आ सकते हैं और कई तरह के फॉल्ट आते हैं दोस्तों। और यहाँ पे ट्यूनर पे दोस्तों पाँच वोल्ट सप्लाई पहुँच रहा है, मेन आईसी पे भी इसकी सप्लाई वगैरह पहुँच रहे हैं। तो अब हमें दोस्तों इसका जो वर्टिकल आईसी है इस पर सप्लाई चेक करना है। वर्टिकल आईसी को सप्लाई दोस्तों दो जगह से दिया जाता है। ज़्यादातर चाइना किट को दोस्तों पावर सप्लाई से चौबीस वोल्ट की सप्लाई दिया जाता है और सलोरा और जो भी ब्रांडेड किट होते हैं दोस्तों उसको यहाँ पर ई एस टी से प्लस और माइनस दोनों सप्लाई दिया जाता है, चौदह वोल्ट की, प्लस चौदह वोल्ट और माइनस चौदह वोल्ट। और आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है प्लस थर्टीन पॉइंट, यहाँ पे लिखा हुआ है फोर्टीन वोल्ट के करीब यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों थर्टीन पॉइंट थ्री। तो हमें यहाँ पे चौदह वोल्ट के करीब मिलना चाहिए दोस्तों, तेरह से चौदह वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर पंद्रह वोल्ट मिल रहा है। वर्टिकल आईसी के पिन नंबर दो पर दोस्तों हमें चौदह वोल्ट मिल रहा है और इसके पिन नंबर चार पर माइनस चौदह वोल्ट मिल रहा है और इसके पिन नंबर छः पर दोस्तों हमें प्लस में चौदह वोल्ट मिलना चाहिए, क्योंकि पिन नंबर दो से एक डायोड लगा के पिन नंबर छः पर दिया जाता है दोस्तों और ये दोनों वोल्टेज हमें सही मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों चौदह वोल्ट पंद्रह वोल्ट के करीब मिल रहा है और आईसी के पिन नंबर दो पे भी आ रहा है, लेकिन यहाँ से एक डायोड लगा के इसको पिन नंबर छः पर सप्लाई दिया जाता है चौदह वोल्ट को। ये देखिए दोस्तों पिन नंबर छः पर इसका सप्लाई नहीं पहुँच रहा है, तो इसको सप्लाई यहाँ तक पहुँचाने के लिए ये डायोड लगाया जाता है दोस्तों। तो हो सकता है दोस्तों ये डायोड ओपन हो गया हो, ख़राब हो गया हो, जिसकी वजह से पिन नंबर छः पर इसका सप्लाई नहीं पहुंच रहा है। तो हमें डायोड को पहले चेक कर लेना है और यहाँ पर हमें चौदह वोल्ट पहुंचाना है इसके पिन नंबर छः पर, तभी ये कंफर्म होगा दोस्तों कि हमें आईसी चेंज करना पड़ेगा या नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें वोल्टेज इसके पूरे पहुंचाने हैं। तो आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वर्टिकल आईसी लगा हुआ है, अठहत्तर जीरो चालीस यहाँ पे लगता है। और ये है दोस्तों वो डायोड जो पिन नंबर दो और पिन नंबर छः के बीच में लगा हुआ है। तो इस डायोड को दोस्तों हमें चेक कर लेना है मल्टीमीटर से और इसको पीसीबी से बाहर निकाल के चेक करेंगे तब ये कंफर्म हो जाएगा दोस्तों ये ख़राब है या नहीं है। तो दोस्तों हमने मल्टीमीटर को बज़र और बीप की रेंज पे सेट कर दिया है और मल्टीमीटर के वायरों को आपस में पलटा के हम चेक कर रहे हैं। यहाँ पे कोई भी यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है डायोड का, तो हमें इसको बाहर निकाल के टेस्ट करना है, चेक करना है, तब ये कंफर्म होता है दोस्तों। और अब हम इस डायोड को यहाँ से पीसीबी से बाहर निकाल लेंगे और इसको एक बार फिर से चेक करेंगे, और अगर ये ख़राब हुआ तो दोस्तों ये हमें रिप्लेस करना है। और दोस्तों ज़्यादातर ये ख़राब ही होगा क्योंकि पीसीबी अगर ओपन दिखा रहा है दोस्तों तो ख़राब हो सकता है। अगर यहाँ पे दोनों तरफ से कुछ रीडिंग्स दिखा रहे हैं तब दोस्तों इसमें डाउट रहता है कि ख़राब है या नहीं, इसलिए पीसीबी से बाहर निकालना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों इसको हम निकाल लेते हैं, उसके बाद इसको चेक कर लेते हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ से पिन नंबर दो और पिन नंबर छः दोनों पे सप्लाई अगर नहीं पहुँचेगा तो इसका वर्टिकल सेक्शन पूरी तरह से काम नहीं करेगा, जिसकी वजह से हो सकता है दोस्तों इसका जो फॉल्ट है वो आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इस डायोड को हम निकाल लेंगे पीसीबी से बाहर और इसको एक बार फिर से चेक कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसमें कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये है कि ये डायोड ओपन हो गया है, ख़राब हो गया है। इसकी जगह में हमें नया डायोड लगाना है। आप यहाँ पे कोई भी डायोड लगा सकते हैं, कोई भी रेक्टिफायर डायोड लगा सकते हैं, I N चार हज़ार सात या B A one fifty nine या तिरपन निन्यानवे, कोई भी डायोड आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों जो फ्रेश डायोड है उसमें एक साइड में पाँच सौ तीस के करीब रीडिंग दिखा रहा है, तो दूसरी साइड में कोई भी रीडिंग नहीं दिखाना चाहिए। तो ये है दोस्तों सही डायोड की पहचान, मल्टीमीटर से इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे दोस्तों डायोड को लगा दिया है, अब हम इसको चेक करके देख लेंगे। तो आप यहाँ पे इसको प्लस माइनस को देख के लगाना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने डायोड को लगाया है, अब इसको सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद दोस्तों इसके वोल्टेज हम एक बार फिर से चेक करेंगे। अगर दोस्तों इसके वोल्टेज पहुंच जाएं उसके बाद भी ये हमारा फॉल्ट ओके नहीं हो तो हमें दोस्तों वर्टिकल आईसी को चेंज करना पड़ेगा। अगर वर्टिकल आईसी को चेंज करने से फॉल्ट ठीक नहीं होता है तो दोस्तों योक कॉइल को चेक करेंगे हम और वर्टिकल आईसी के जो कंपोनेंट्स लगे हैं दोस्तों उसको चेक कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों वोल्टेज हमारे पिन नंबर छः पे भी पहुँच गए हैं। देखिए पिन नंबर दो पर चौदह दशमलव समथिंग यहाँ पे वोल्टेज दे रहा है और पिन नंबर छः पर भी इसके वोल्टेज पहुँच चुके हैं। तो सप्लाई इसका दोस्तों पूरी तरह से पहुँच चुका है और इसके माइनस सप्लाई भी पहुंच रहा है और प्लस चौदह वोल्ट भी सप्लाई इसका पहुंच रहा है। तो चलिए दोस्तों अब हमें टीवी स्क्रीन की ओर देखना है कि इसका फॉल्ट क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ है, कि हमें और आगे कुछ चेंज करना पड़ेगा। अगर ये फॉल्ट क्लियर नहीं हुआ है दोस्तों तो हमें इसका आईसी बदलना पड़ता है। तो ज़्यादातर दोस्तों यही दो फॉल्ट, दो कंपोनेंट्स की वजह से ये फॉल्ट आता है। तो देखिए दोस्तों टीवी के स्क्रीन पे फुल स्क्रीन यहाँ पे रास्टर आ चुका है, जो पहले नीचे साइड से आधे स्क्रीन पे आ रहा था तो अब फुल स्क्रीन पे आ रहा है। तो कारण वही था दोस्तों, इसका वर्टिकल आईसी को पूरी सप्लाई नहीं मिल रहा था, प्लस जो चौदह वोल्ट की सप्लाई पिन नंबर दो और छः पर जो मिलना चाहिए वो सिर्फ पिन नंबर दो पर पहुंच रहा था, पिन नंबर छः पर डायोड के ज़रिए नहीं पहुंच रहा था, डायोड ओपन था। और दूसरा दोस्तों इस तरह का फॉल्ट आया तो ज़्यादातर दोस्तों आईसी ख़राब रहता है, तो वर्टिकल आईसी को चेंज करने के बाद आपका फॉल्ट सही हो जाएगा। तो इस तरह का फॉल्ट आया तो दोस्तों सबसे पहले आपको सभी सप्लाईयों को चेक कर लेना है और वर्टिकल आईसी की सप्लाई को भी चेक करना है दोस्तों। अगर सप्लाई सही आ रहे हों तो आपको आईसी चेंज कर देना है। ज़्यादातर दोस्तों ये डायोड ख़राब रहता है और वर्टिकल का आईसी ख़राब रहता है दोस्तों। इन दोनों कंपोनेंट्स को आप चेंज कर देते हो पहले सप्लाई चेक करके, अगर सप्लाई सही है तो दोस्तों आपको आईसी चेंज करना पड़ेगा। अगर सप्लाई पूरा नहीं बन रहा है तो दोस्तों आप ये डायोड अगर ख़राब है तो डायोड को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस तरह के फॉल्ट में ज़्यादातर और कोई भी कंपोनेंट्स ज़्यादा ख़राब नहीं निकलते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए।